Hello everyone, welcome to CUET Adda247। My name is Aman Mehta और आज हम बात करने वाले हैं half yearly exam के लिए किस तरह से प्रिपेयर करें कि आपके मार्क्स पूरे पूरे आ जाएं। तो आप लोग क्लास ट्वेल्थ में हैं और CUET की भी प्रिपरेशन कर रहे होंगे, लेकिन अभी आपके half yearly exam आपके पास आ चुके हैं, तो उसके लिए आपको कैसे काम कर लेना चाहिए, किस तरीके से आपकी अप्रोच रहनी चाहिए जिससे आप अच्छा स्कोर कर पाएं अपने half yearly exam में भी। और इससे होगा क्या, इससे देखो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी बिल्डअप होता है और आप आगे के लिए और प्रिपेयर हो जाते हैं और मोटिवेटेड हो जाते हैं कि आगे भी आप अच्छा ही करेंगे। तो अगर आपने ठीक ठाक प्रिपरेशन अभी तक करी है, अच्छे से पढ़ाई करी है, तो जो ये स्ट्रेटेजी है आपको आपके इस लेवल को भी ऊपर ले जाएगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से हम अपने इन कुछ 20 दिनों की बात करते हैं ना, 20 दिनों की स्ट्रेटेजी है ये, क्योंकि आपके जो एग्जाम है, अगर हम बात करें सीबीएसई बोर्ड की या स्टेट बोर्ड्स की भी अगर हम बात करें, तो आपके जो लास्ट के 20 दिन है, half yearly exam से जस्ट 20 दिन पहले की बात करें, तो उसको आपको क्या करना चाहिए भाई, 15 दिन और 5 दिन, इन दो टुकड़ों में बांट लेना चाहिए। सर अब इन 15 दिन में हम क्या करेंगे और इस 5 दिन में हम क्या करेंगे, तो भाई देखो सिंपल सी चीज है, कंसेप्ट बहुत जरूरी है। तो किसी भी बच्चे का अगर कंसेप्ट वीक है तो इन 15 दिन के अंदर करें, तो आपको करना है कंसेप्ट्स, ठीक है, प्लस क्वेश्चंस। तो जिस तरह के भी क्वेश्चंस आ रहे हैं, हर तरह के क्वेश्चंस आप करेंगे अपने कंसेप्ट को पढ़ने के बाद, ठीक है। और अब देखो टाइम नहीं है, 20 दिन के अंदर अगर आपको इतने सारे चैप्टर्स करने हैं तो आपको फटाफट फटाफट सारी चीजें पढ़नी होंगी। कंसेप्ट आई होप आप लोगों ने नोट्स बना लिए होंगे, नहीं बनाए होंगे तो बहुत सारी CUET Adda247 channel पे ही वीडियोस हैं जिसको आप टू एक्स की स्पीड पर देखिए, वो भी काफी शॉर्ट और बहुत जल्दी आपको हर एक चीज कवर करवा देंगे विद कंसेप्ट और साथ में क्वेश्चंस भी कराए गए हैं, ठीक है। और बाकी के जो 5 दिन बचे हैं, इन 5 दिन के अंदर आप क्या करेंगे, इन, इन 5 दिन में से क्या करेंगे बेटा, 4 दिन, 4 दिन आप फुल फ्लेजेड क्वेश्चंस करेंगे, फुल फ्लेज क्वेश्चन, ठीक है। फुल फ्लेज क्वेश्चंस क्यों करने हैं मैं आपको बताता हूं। सबसे पहली चीज क्या है कि फुल फ्लेज क्वेश्चन लगभग चैप्टर के सारे कंसेप्ट्स को कवर करते हैं और आपको सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। ये 5 दिन किसके बेटा, सिर्फ प्रैक्टिस के हैं, ये 5 दिन सिर्फ प्रैक्टिस के हैं। यहाँ पे आपने अपनी एक्यूरेसी को ठीक किया, ठीक है, यहाँ पे आपने अपनी एक्यूरेसी को ठीक करा और यहाँ पे प्रैक्टिस करके आप अपनी स्पीड को बढ़ाएंगे, क्योंकि अकाउंट्स का जो भी एग्जाम होता है, चाहे वो उसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करने हो, चाहे आपको ऑब्जेक्टिव यानी एमसीक्यू क्वेश्चंस करने हो, दोनों ही जगह पर स्पीड बहुत जरूरी होती है। तो इन 4 दिनों के अंदर आप फुल फ्लेजेड क्वेश्चंस करेंगे, प्रेजेंटेशंस पे ध्यान देंगे, ठीक है। प्रेजेंटेशन बहुत बेकार होती है कई बार बच्चों की, मैंने खुद देखा है भाई। तो प्रेजेंटेशन पे बहुत ध्यान देना है, स्केल का यूज करना है, हर एक चीज करनी है। एंड बाकी जो अब एक दिन यहाँ पे बच रहा है ना, यहाँ पे पता क्या करना है, यहाँ पे आपको छोटे क्वेश्चंस करने हैं, स्मॉल क्वेश्चंस।
सर अब आप बोल रहे हो कि सारा का सारा तो यहीं कवर हो गया। बेटा कभी कभी क्या होता है, कुछ चीजें होती हैं जो बड़े क्वेश्चन में पूछने लायक ही नहीं होती, तो आपको छोटे क्वेश्चंस भी करने हैं, ठीक है। एक एक नंबर के, दो दो नंबर के, तीन तीन नंबर, दो नंबर के तो नहीं आते, एक नंबर के और तीन नंबर के क्वेश्चंस आपको करने हैं। तो आपका क्या होगा बेटा, फुल फ्लेज काम बन जाएगा। अब जैसे इसका एग्जाम्पल मैं अगर आपको दूं, एक मान लो एक बर्तन है जिसके अंदर मान लो ना बॉल्स डाली हैं, ठीक है, या मार्बल्स डाले, कुछ भी डाला है, तो क्या ये पूरी तरह से भर चुका है? क्वेश्चन ये है, नहीं। तो ये आपके फुल फ्लेजेड क्वेश्चंस हैं। लेकिन जैसे ही आप इसके अंदर मिट्टी या रेत डालेंगे, है ना, रेत डालेंगे, सैंड, तो जो भी बची हुई जगह है वहां तक पूरा एक एक चीज फिल हो जाएगी। और यही तो हमें करना है। क्या मतलब क्या, हमें कुछ भी छोड़ना नहीं है, हमें कुछ भी छोड़ना नहीं है। तो इस तरीके से आप चीजों को लेकर के चलेंगे। अब ज्यादातर जो बच्चे हमें बता रहे हैं और जो अभी तक देखा गया है, जो आपके मिड टर्म एग्जाम में जो चैप्टर्स आने वाले हैं वो ये लगभग सात चैप्टर होंगे, ठीक है। यानी आपकी पार्टनरशिप पूरी आएगी और आपका issue of issue of share वाला चैप्टर, जो शेयर कैपिटल का चैप्टर है, वो आएगा। अब इसको भी थोड़ा ना ध्यान से समझो, ये चीज बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है। ध्यान से समझो कि अगर हम ध्यान से देखें तो इसके अंदर पता क्या है, सबसे बड़ा chapter no doubt issue forfeiture and reissue of share. तो सबसे बड़ा चैप्टर ये है, कोई भी डाउट नहीं है। मैं कहता हूं तीनों बुक में पूरे कोर्स में सबसे बड़ा चैप्टर यही है, ठीक है। तो आपको इसको कम से कम तीन दिन देने हैं, क्योंकि इसके अंदर इतनी वैरायटी है क्वेश्चंस की कि आपको तीन दिन देने हैं। पंद्रह दिन है ना, पंद्रह दिन की बात कर रहे हैं सबसे पहले हम, पंद्रह दिन, ठीक है, हम पंद्रह दिन की बात कर रहे हैं। पांच दिन तो प्रैक्टिस ही करेंगे, और वो प्रैक्टिस कैसे करेंगे, फाइव डेज प्रैक्टिस कैसे करेंगे वो मैं आपको बता दूंगा कैसे करना। ठीक, पहले अभी हम पंद्रह दिन पे फोकस कर रहे हैं, पंद्रह दिन के हिसाब से इन चैप्टर्स को देख रहे हैं। तो तीन दिन आप इस पे लगाइए, ठीक है। एक दिन आपको इसको देना है, एक दिन के एक दिन से ज्यादा अगर आप दे रहे हो ना वैल्यूएशन ऑफ गुडविल को, that means आप अपना टाइम बिना वजह लगा रहे हो। ये चैप्टर वाकई में बहुत आसान है, तो एक दिन आप इसको देंगे। बाकी बचे कितने, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। अब इसमें से एक चैप्टर को जो भी आपको मुश्किल लगता है, हो सकता, मतलब मेरे हिसाब से या तो ये आपको बड़ा चैप्टर है तो ये ये थोड़ा मुश्किल लग सकता है, बहुत सारे कंसेप्ट है इसमें, पार्टनरशिप के फंडामेंटल्स, ठीक है, जिसमें पास्ट एडजस्टमेंट आता है, जिसके अंदर पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाने को आता है, ड्राइंग्स आती है, बहुत सारी चीजें आती हैं। तो या तो ये आपको लेंदी लग सकता है, या फिर एक डिसोल्यूशन चैप्टर है जो आपको मतलब मुझे लगता है कि टाइम देना चाहिए। तो इन दोनों में से किसी पे भी तीन दिन और दे दो, तो तीन दिन इसको देंगे हम फॉर श्योर, इसको एक ही दिन देंगे, और इन दोनों में से किसी को भी तीन दिन देंगे, और बाकी चैप्टर्स जो हैं उनको दो दिन में खत्म करेंगे, और आपके क्या हो जाएगा बेटा, पूरे पंद्रह दिन यूटिलाइज होंगे। और जो मैं आपको बता रहा हूँ ये टाइम बाउंडेशन जो मैं आपको बता रहा हूँ कि इतने ही दिन देने हैं, ठीक है, इससे कम और इससे ज्यादा मत देना, बहुत ज्यादा आपको इफेक्टिव लगेगा, ठीक है। अब बात करते हैं पांच दिन की प्रैक्टिस की।
पांच दिन की प्रैक्टिस की अगर हम बात करते हैं तो आप खुद सोचिए कि आपको करना क्या चाहिए। ये छोटे क्वेश्चंस होते हैं इसके अंदर, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल के नॉर्मली छोटे ही क्वेश्चंस होते हैं, ठीक। अब इसके अंदर अगर आप आ, बात करें तो आपको क्या करना चाहिए, मैं आपको कहता हूं कि आपको पहले चार दिन जब फुल फ्लेजेड क्वेश्चन करना है, सबका एक एक क्वेश्चन डेली करो, सबका एक एक क्वेश्चन डेली करो, डिटेल में करो, ठीक है। जब आप पंद्रह दिन में काम कर रहे हो तो आप कंसेप्ट समझ के क्वेश्चंस तो कर ही रहे हो, लेकिन जब प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपको बड़े बड़े क्वेश्चंस उठाने, फुल फ्लेजेड क्वेश्चन उठाने हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको डेली एक एक क्वेश्चन करना चार दिन तक। तो अगर मैं बोलूं सात क्वेश्चंस अगर हम देख रहे हैं, इसके तो कोई फुल फ्लेजेड क्वेश्चन भी नहीं है, तीन मेथड आते हैं गुडविल के। अगर इसके तीन क्वेश्चन भी अगर आप डेली करोगे तो तब मैं बोलूंगा कि हाँ शेयर कैपिटल के एक एक क्वेश्चन जितना तुमने मेहनत कर ली, बल्कि वो भी कम ही है। तो आप क्या करो भाई, इस सबके एक एक क्वेश्चंस करो, इसके दो दो तीन तीन क्वेश्चंस करो और आपके लगभग लगभग बन जाएंगे भाई कितने, एक दिन के अंदर हो जाएंगे पंद्रह बीस क्वेश्चंस करने हैं आपको, ठीक है। इतना तो आप करोगे और इसके अलावा आप अपनी पढ़ाई भी बाकी कर सकते हैं, आपके थियोरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक। तो आपको फुल फ्लेजेड क्वेश्चन करने का मतलब मैंने समझा दिया कैसे करना है। बाकी छोटे मोटे क्वेश्चंस बचे वो एट रैंडम सुबह से उठो और रात तक क्या कहते हैं कर डालो, काम खत्म हो जाएगा, ठीक। अब ये जो तीन चैप्टर आपको दिख रहे हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इंपॉर्टेंट इन द सेंस के ये इसके लिए एक अलग स्ट्रेटेजी है। आपको शायद अगर आपने मुझसे क्लास ली तो आपको पता होगा change in profit sharing ratio जो चैप्टर है ना, इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर एक खास बात है कि जो भी पढ़ाया जा रहा है वो एडमिशन वाले चैप्टर में भी यूज होगा और retirement and death of a partner वाले चैप्टर में भी यूज होगा। जैसे अगर मैं बताऊं, हम यहाँ पे क्या सीखते हैं, सेक्रीफाइसिंग गेनिंग रेशियो सीखते हैं, हम इसके अंदर गुडविल की एडजस्टमेंट करना सीखते हैं, हम इसके अंदर सीखते हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना, reassessment of assets, sorry reassessment of liability and revaluation of assets, ये सारी चीजें सीखते हैं। मैं आपको डिक्टो बता रहा हूँ कि इसमें भी यूज होता है और इसमें भी यूज होता है, बस कुछ चीजों का फर्क आता है। जैसे एडमिशन वाले चैप्टर के अंदर गुडविल जो इसमें कराई गई वैसी नहीं होती, इसके अंदर पांच अलग केसेस होते हैं, तो आपको स्पेशली वो पांच केसेस पढ़ लेने चाहिए, ठीक है। तो बाकी तो अगर आपने इसमें जी जान लगा दी तो आगे आपको सिर्फ पांच केसेस गुडविल के ही पढ़ने हैं, बाकी तो सारी चीजें आप पहले ही पढ़ चुके हैं। तो आप बार बार रिपीटेशन में गधों वाली मेहनत नहीं करेंगे, आप स्मार्ट वर्क करेंगे, ठीक है। आप क्या करेंगे, स्मार्ट वर्क करेंगे। फिर बात करते हैं retirement and death of a partner, इसके अंदर भी sacrificing gaining ratio, new ratio, सारी चीजें करनी होती हैं। इसके अंदर भी हमें एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट लॉस रिजर्व जो हमने change in profit sharing ratio में पढ़ रखा है, तो चीजों को आप खराब मत करें। आप बार बार एक चीज पढ़ी फिर दोबारा रीडिंग करो, फिर दोबारा उस चीज को समझ रहे हो, क्या फायदा, एक ही बार इतने अच्छे से पढ़ो, क्योंकि ये जो चैप्टर है ये ऐसा चैप्टर है जो आपका फोर्थ और फिफ्थ यानी एडमिशन रिटायरमेंट डेथ वाले चैप्टर को पूरी तरीके से समझा सकता है। बस जो स्पेशल चीज, स्पेशल पॉइंट है, स्पेशल टॉपिक आता है इस चैप्टर में, जैसे यहाँ पे ये बताया रिटायरमेंट या डेथ के केस में पता है क्या होता है स्पेशल, कि आपको ये कंप्यूट करना आना चाहिए कि एक रिटायरिंग पार्टनर को या एक डिसीज पार्टनर को क्या अमाउंट आप वापस करोगे।
ठीक है। और एक चीज और होती है सेक्शन 37 जो रिटायरमेंट डेथ के केस में लगता है। सारी चीजें आपको इस चैनल पे पढ़ा रखी है, तो प्लीज जाकर के उनको देखिए। एंड आई होप आप लोगों को जो आज मैंने बताया वो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। एंड जाते जाते एक लास्ट टिप मैं आपको देना चाहूंगा, वो ये है कि आप लोगों को ना आपका टाइम फिक्स करना पड़ेगा। ये नहीं कभी भी उठ के पढ़ रहे हैं, कभी भी सो रहे हैं, कभी भी जाग रहे हैं। आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, मेरे को रात को पढ़ने की आदत है मैं रात को ही काम करूंगा, मुझे सुबह जल्दी उठ के पढ़ने की आदत है मैं सुबह जल्दी उठ के पढ़ूंगा, ठीक है। लेकिन उस टाइम पे कभी भी मत सोना जब आपका एक्चुअल स्कूल में एग्जाम हो, क्योंकि साइकोलॉजी के हिसाब से क्या होगा, आप जब एग्जाम में बैठोगे तो आपको नींद आ जाएगी। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। और बाकी अगर मैं कुछ कहूँ आपसे तो आप CUET की तैयारी इसके बाद शुरू कर दीजिए अच्छे से और डिटेल में पढ़ करके शुरू करिए। और उसके लिए अगर आप कुछ भी कोर्स लेना चाहते हैं तो आप कोड लगाइए वाई डबल फाइव जीरो, ठीक है, आपको इससे मिलने वाला है maximum discount Y double five zero. I hope आपको ये वीडियो हेल्प करी है, तो इस कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और सबके साथ शेयर कीजिए। Bye bye, take care and keep growing.